जय हिंद आप सभी को, स्वागत है आपका Tejas NCC quiz test में। तो ये टेस्ट एनसीसी ए, बी और सी सर्टिफिकेट तीनों एग्जाम के लिए होता है। कौन बनेगा आज का विनर, खेल खेल में सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे, इसलिए ये टेस्ट डेली शाम में पाँच बजे शुरू किया गया है। तो सभी लोग रोजाना समय से पाँच बजे टेस्ट दे दिया करेंगे। और आज का टॉपिक है नेशनल इंटीग्रेशन का पार्ट वन, यानी थर्ड चैप्टर शुरू हो गया एनसीसी का। इससे पहले ड्रिल और वेपन ट्रेनिंग के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो चुके हैं। तो जो लोग टेस्ट नहीं दिए, NCC quiz test नाम से प्लेलिस्ट है, उसमें जाके आप टेस्ट जरूर देंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी टेस्ट। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज का टेस्ट। जो लोग नए होंगे चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देंगे। बाकी का प्रिपरेशन आप कहाँ से करेंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सोलह टॉपिक जो एनसीसी में आपको पढ़ने हैं और सारे मॉडल पेपर्स, उन्नीस बीस मॉडल पेपर्स आपको सारे इस वेबसाइट पर मिलेंगे, Tejas NCC army dot com पर। तो आप गूगल पर सर्च करेंगे Tejas NCC army dot com और यहाँ से तैयारी करेंगे अच्छे से। आपका दो सौ परसेंट ए ग्रेड ही आएगा यहाँ से पढ़ने का, ठीक है। जितना बताया सोलह टॉपिक प्लस बीस ओरिजिनल मॉडल पेपर, ये आपको दिलाएंगे ए ग्रेड। बाकी आप रिवीजन क्लास सुबह आठ बजे शाम में सात बजे करते रहेंगे और ये फ्री ऑफ कॉस्ट, ये सारे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट। टाइगर लोग हो जाइए रेडी आंसर बताने के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? Option A Kannada, B Bhangra, C Kuchipudi और डी इनमें से कोई नहीं। टाइम शुरू हो चुका है। Only twenty second for one question. Answer सभी लोग आना चाहिए। भैया आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य क्या है? कन्नड़ है, भांगड़ा है, कुचिपुड़ी है या इनमें से कोई नहीं, कुछ और है? सभी लोग का आंसर करेक्ट करना चाहिए, जल्दी बताइएगा। ओनली ट्वेंटी सेकंड और दो सेकंड का समय बचा है। फास्ट चले टाइम अप। तो आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कुचिपुड़ी है, यानी option C is the correct answer. Question number second, बौद्ध की पूजा की जगह को क्या कहते हैं? मतलब जहां पे बौद्ध लोग पूजा करते हैं। ऑप्शन ए मंदिर, बी विहार, सी मस्जिद और डी गुरुद्वारा। तो टाइम शुरू हो चुका है, जल्दी बताइएगा। भाई बौद्ध लोग जहां पे पूजा करते हैं उस जगह को किस नाम से जानते हैं? मंदिर बुलाते हैं, विहार बोलते हैं, मस्जिद बोलते हैं या फिर गुरुद्वारा। आंसर सभी लोग का आना चाहिए जल्दी से। और पांच सेकंड फास्ट, चलिए टाइम अप हुआ। तो बौद्धों की पूजा की जगह को विहार कहा जाता है, यानी option B is the correct answer. Next question number third, दीन ए इलाही धर्म की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन ए अकबर ने, बी शाहजहां ने, सी बाबर ने या फिर डी हुमायूं ने। टाइम शुरू हो चुका है। आंसर सभी लोग बताएंगे जल्दी से, लिमिट समय में।
All questions are most VVI for NCC A B N C certificate तीनों एग्जाम के लिए। भैया दीन इलाही धर्म की स्थापना किसने किया था? अकबर, शाहजहां, बाबर या फिर हुमायूं ने? जल्दी से आंसर बताइएगा। चलिए टाइम अप। तो दीन इलाही धर्म की स्थापना अकबर ने किया था, यानी option A is the correct answer. Next question number four, Kerala की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन है चंडीगढ़, बी हैदराबाद, सी शिमला और डी तिरुवनंतपुरम। टाइम शुरू हो चुका है। It's very easy question. राज्य राजधानी है, केरल की राजधानी कहाँ है बताइएगा। ऑप्शन ए में है चंडीगढ़, बी में हैदराबाद, सी शिमला और डी में है तिरुवनंतपुरम। तो कौन होगा करेक्ट आंसर इन चार ऑप्शन में से? जल्दी सभी लोग। इसका आंसर किसी का गलती से भी गलत नहीं होना चाहिए। टाइम अप। तो केरल की राजधानी भैया तिरुवनंतपुरम है, यानी option D is the correct answer. Next question number five, भारतीय संविधान खाली स्थान में अपनाया गया था। ऑप्शन है 26 नवंबर 1950 को, बी 26 नवंबर 1949, सी 26 जनवरी 1949 या फिर डी 26 जनवरी 1950 को। टाइम शुरू हो चुका है। इस क्वेश्चन में काफी लोग फंसते हैं। क्वेश्चन में दिया है कि भारतीय संविधान कब अपनाया गया था, यहाँ पे ये नहीं है कि लागू कब किया गया, तो आप लोग आंसर सोच समझ के बताएंगे। ऑप्शन है 26 नवंबर 1950, 26 नवंबर 1949, 26 जनवरी 1949 या फिर 26 जनवरी 1950। क्या होगा करेक्ट? चलिए टाइम अप। तो भारतीय संविधान 26 नवंबर 1949 को अपनाया गया था, यानी option B is the correct answer. Question number six, Godavari नदी का उद्गम कहाँ है? ऑप्शन ए महाराष्ट्र में, बी मध्य प्रदेश में, सी उत्तराखंड में या फिर डी राजस्थान में। टाइम शुरू हो चुका है। आंसर सभी का आना चाहिए करेक्ट। गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ है? ऑप्शन ए में है महाराष्ट्र में, बी मध्य प्रदेश में, सी उत्तराखंड में या फिर डी राजस्थान में। जल्दी से बताइएगा सभी लोग। Only two second remaining, time up. तो गोदावरी नदी का उद्गम भैया महाराष्ट्र में है, यानी option A is the correct answer. Next question number seven, Raipur कहाँ की राजधानी है? ऑप्शन है तेलंगाना की, बी सिक्किम की, सी उत्तर प्रदेश की या फिर डी छत्तीसगढ़ की। टाइम शुरू हो चुका है। आंसर सभी लोग का लिमिट समय में यानी ट्वेंटी सेकंड में आंसर आ जाना चाहिए। रायपुर कहाँ की राजधानी है? ऑप्शन ए में है तेलंगाना की, बी सिक्किम की, सी उत्तर प्रदेश की या फिर डी छत्तीसगढ़ की राजधानी है भैया जल्दी।
फास्ट, चलिए टाइम अप। तो रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है, यानी option D is the correct answer. Question number eight, Kolar स्वर्ण क्षेत्र कहाँ है? ऑप्शन ए मध्य प्रदेश में, बी कर्नाटक में, सी उत्तराखंड में या फिर डी राजस्थान में। टाइम शुरू हो चुका है। ये सारे क्वेश्चन ए, बी और सी तीनों में पूछे जाते हैं, all are most important. Kolar स्वर्ण क्षेत्र कहाँ है? चार ऑप्शन है। ऑप्शन है मध्य प्रदेश में, बी कर्नाटक में, सी उत्तराखंड में या फिर डी होगा राजस्थान में। क्या होगा करेक्ट जल्दी बताइए। आंसर सभी का आना चाहिए। चलिए टाइम। तो कोलार स्वर्ण क्षेत्र ये कर्नाटक में है, यानी option B is the correct answer. Question number nine, राष्ट्रीय पक्षी खाली स्थान है। ऑप्शन ए कबूतर, बी बाज, सी मोर या फिर डी कोयल। टाइम शुरू हो चुका है। आंसर सभी लोग का जल्दी से। अब आपके डेली क्विज टेस्ट में पंद्रह क्वेश्चन हुए। राष्ट्रीय पक्षी क्या है सभी लोग बताइएगा एक साथ। कबूतर, बाज, मोर या फिर कोयल है। क्या होगा करेक्ट आंसर? चलिए टाइम ऑफ। तो राष्ट्रीय पक्षी मोर है, यानी option C is the correct answer. Question number ten, राष्ट्रीय पशु क्या है? ऑप्शन ए बाघ, बी चीता, सी शेर या फिर डी गाय। टाइम शुरू हो चुका है, फटाफट आंसर सभी का। इसमें भी काफी लोग मिस्टेक करते हैं, कुछ लोग जो दो चार लोग होते हैं तो ध्यान देना है भैया, ये सब काफी बेसिक क्वेश्चन है। राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ, चीता, शेर या फिर गाय। क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से। चलो टाइम अप हुआ। तो राष्ट्रीय पशु बाघ है, यानी tiger. Option A is the correct answer. Question number eleven, राष्ट्रीय प्रतीक क्या है? ऑप्शन ए अशोक चक्र, बी अशोक, सी अशोक स्तंभ या फिर डी अशोक चिन्ह। टाइम शुरू हो चुका है। इसमें मैक्सिमम लोग मिस्टेक करते, गलतियां कर बैठते क्योंकि आप ध्यान नहीं देते। तो अभी सोच समझ का आंसर बताइएगा। राष्ट्रीय प्रतीक क्या है, मतलब राष्ट्रीय चिन्ह। अशोक चक्र है, केवल अशोक है, अशोक स्तंभ है या फिर अशोक चिन्ह है। क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से। टाइम अप। तो राष्ट्रीय प्रतीक अशोक स्तंभ है, option C is the correct answer. Question number twelve, राष्ट्रीय भाषा क्या है? ऑप्शन ए अंग्रेजी, बी हिंदी, सी उर्दू या फिर डी तमिल। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब हमारा नेशनल लैंग्वेज कौन सा है? अंग्रेजी है, हिंदी है, उर्दू है या फिर तमिल है। जल्दी से बताइएगा सभी लोग। आंसर किसी का गलत नहीं होना चाहिए, सौ परसेंट करेक्ट चाहिए। फास्ट।
चलिए टाइम अप। तो राष्ट्रीय भाषा हिंदी है, यानी option B is the correct answer. Next question number thirteen, राष्ट्रीय ध्वज क्या है? ऑप्शन ए तिरंगा, बी अशोक चक्र, सी एनसीसी का झंडा, या फिर डी अशोक स्तंभ। टाइम शुरू हो चुका है। मतलब राष्ट्रीय ध्वज मतलब राष्ट्रीय झंडा कौन सा है भैया? ऑप्शन ए में है तिरंगा, बी अशोक चक्र, सी एनसीसी का झंडा, या फिर डी अशोक स्तंभ। क्या होगा करेक्ट आंसर? सबका सौ परसेंट सही आंसर चाहिए जल्दी से। फिर टाइम अप। तो राष्ट्रीय ध्वज हमारा प्यारा तिरंगा झंडा है, यानी option A is the correct answer. Next question number fourteen, राष्ट्र ध्वज का नारंगी रंग किसका प्रतीक है? इसमें आप फंस सकते हैं। ऑप्शन है शांति और सत्य का, बी उर्वरता और विकास का, सी शक्ति और साहस का, या फिर डी शांति और विकास का। टाइम शुरू हो चुका है, बताइएगा भैया राष्ट्र ध्वज का नारंगी रंग किसका प्रतीक है, वह क्या दर्शाता है? ऑप्शन ए में शांति और सत्य का, बी उर्वरता और विकास का, सी शक्ति और साहस का, या फिर डी शांति और विकास का प्रतीक है। क्या होगा करेक्ट आंसर जल्दी से। टाइम ऑफ हुआ। तो राष्ट्रीय ध्वज का नारंगी रंग ये शक्ति और साहस का प्रतीक है, यानी option C is the correct answer. Last question है आज का फिफ्टीन, खजुराहो किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है कर्नाटक में, बी बेंगलुरु में, सी दिल्ली में, या फिर डी मध्य प्रदेश में। टाइम शुरू हो चुका है, आंसर सभी का आना चाहिए भैया। क्वेश्चन है खजुराहो किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए में है कर्नाटक में, बी बेंगलुरु में, सी दिल्ली में, या फिर डी मध्य प्रदेश में। क्या होगा करेक्ट आंसर सभी लोग बताएंगे जल्दी से, और काउंट कर लेंगे कितना सही हुआ। टाइम अप। तो खजुराहो ये मध्य प्रदेश में स्थित है, यानी option D is the correct answer. तो फटाफट काउंट करके बताएं किसका कितना सही हुआ, कौन बना आज का विनर, वही होगा जिसका पंद्रह में पंद्रह सही होगा। तो फटाफट कमेंट करें सभी लोग, और जो विनर होगा उसको सभी लोग कॉन्ग्रेचुलेशन बोलेंगे, और आपका कितना सही है आप ये भी कमेंट करें। बाकी लोग सभी को बेस्ट ऑफ लक बोलेंगे। तो जो लोग आप लोग डेली समय से पांच बजे टेस्ट दे दिया करेंगे क्विज टेस्ट, इससे आपका ऑब्जेक्टिव खेल खेल में हो जाएगा। बाकी का जो आप ड्रिल टॉपिक और वेपन ट्रेनिंग का टेस्ट नहीं दिए, आप लोग इस प्लेलिस्ट में जाएंगे, NCC quiz test नाम से प्लेलिस्ट है, यहाँ पर आपको सारे टेस्ट अवेलेबल है, तो वहां से आप टेस्ट देंगे, ठीक है। बाकी आप प्रिपरेशन करेंगे tejas ncc army dot com से, जो फ्री ऑफ कॉस्ट वेबसाइट है, इस पर सारे टॉपिक वाइज प्लस सारे मॉडल पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में, और ये दिलाएगा आपको ए ग्रेड। बाकी रिवीजन रेगुलर, ठीक है, सुबह शाम।
तो मिलते हैं कल नेशनल इरिगेशन का नेक्स्ट पार्ट टू के साथ, आप लोग तैयारी करके आएंगे, ठीक है। जो लोग विनर है सभी को कंग्रेचुलेसन, और जिनका कम सही है मतलब पंद्रह में बारह चौदह, सभी को बेस्ट ऑफ लक। कल सेम टाइम पाँच बजे सभी लोग समय से आएंगे, ठीक है। सेम टाइम पाँच बजे शाम में डेली टेस्ट होता है। सभी को बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद, जय हिंद।